मनुष्य के सारे संबंधों का अधार है अपेक्षा पती कैसा हो जो मेरा जीवन सुख और सुविधा से भर दे पत्नी कैसी हो जो सदेव मेरे प्रसी समर्पित रहे संतान कैसी हो जो मेरी सेवा करे मेरा अदेश बाने मनुष्य मनुष्य उसी को प्रेम भी कर पाता है जो उसकी अपेक्षा पून करता है और अपेक्षा की तो नियती है भंग होना कैसे क्योंकि अपेक्षा मनुष्य के मस्तिष्क में जन लेते हैं कोई अन्य वेक्ति उसकी अपेक्षाओं के बारे में जान ही नहीं पाता पून करने की प्रमाने के चाहो तब भी कोई मनुश्य किसी की अपेक्षाओं को पून नहीं कर पाता। और वहां से जन्म लेता है संघर्ष। सारे संबंध संघर्ष में परिवर्थित हो जाते हैं। पर मनुष्य अप एक्षा को संबंध का अधार ना बनाए और स्विकार करें केवल संबंध का अधार तो क्या ये जीवन स्वैमेव सुख और शान्ती से नहीं भर जाएगा स्वैम विचार कीजेगा समय के आरम से ही मनुष्य को एक प्रश्ण तदा पीड़ा देता है कि वो अपने संबंधों में अधिक्तम सुख और कम से कम दुख किस प्रकार प्राप्त कर सकता है क्या आपके सारे संबंधों ने आपको संपून संतोष दिया है कि विचार कीजे हमारा जीवन संबंधों पर आधारत है हमारी सुरक्षा संबंधों पर आधारत है इसी कारण हमारे जीवन के सारे सुखों का आधार भी संबंध है किन्तु फिर भी हमें संबंधों में ही अधिक्तर दुख क्यों प्राप्त होते हैं सदाही संघर्ष भी संबंधों से ही उत्पन क्यों हो जाते हैं कभी विचार किया है जब कोई वेक्ति किसी अन्य वेक्ति के विचार अथ्वा कारे को स्विकार नहीं करता उसमें परिवर्थन करने का प्रेथन करता है तो संघर्ष जन देता अर्थार जितना अधिक अस्विकार उतना ही अधिक संधर और जितना अधिक स्विकार उतना ही अधिक सुख्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् करना इतना कठ है अर्थार क्या स्विकार ही संबंध का वास्तवी कर्थ नहीं कि स्वयम विचार कीजिए जब किसी वेक्ति को किसी घटना में अन्याय का अनुभव होता है तो वो घटना उसके अंतर को जग जोर देती समस्त जगत उसे अपना शत्रू प्रतीत होता है अन्याय लगने वाली घटना जितनी बड़ी होती है मनुष्य का हृदे भी उतना ही अधिक विरोध करता है उस घटना के उत्तर में वो न्याय मानता है और ये योग्ये भी है वास्तव में समाज में किसी भी प्रकार का न्याय वेक्ति की आस्था और विश्वास का नाश है किन्तु ये न्याय क्या है न्याय का अर्थ क्या है अन्याय करने वाले को अपने कारे पर पश्चा ताफ हो और अन्याय भुगतने वाले के मन में फिर से विश्वास जगे समाज के प्रति इतना ही अर्थ है ना न्याय का किन्तु जिसके रुदे में धर्म नहीं होता वो न्याय को छोड़कर बैर और प्रतिशोद को अपनाता है हिंसा के बदले प्रति हिंसा की भावना लेकर चलता है स्वैम भोगे हुई पीडा से कही अधिक पीडा देने का प्रेत्न करता है और इस मार्क पर चलते अन्याय को भुगतने वाला स्वैम अन्याय करने लगता है शीग रही वो अपराधी बन जाता है अर्थात न्याय और प्रतिशोद के बीच बहुत कम अंतर होता है और इसी अंतर का नाम है धर्द क्या ये सत्के नहीं? स्वैम विचार कीजिए दो वेक्टी जब निकट आते हैं तो एक दूसरे के लिए सीमाएं और मर्यादाएं निर्मित करने का प्रेत्न अवश्चे करते हैं हम यदि सारे सम्बंधों पर विचार करें तो देखेंगे कि इन सारे सम्बंधों का अधार यही सीमाएं हैं जो हम दूसरों के लिए निर्मित करते हैं और यदि अंजाने में भी कोई अन्य विक्टी इन सीमाओं को तोड़ता है तो उसी क्षण हमारा हृदिक प्रोध से भर जाता है इन सीमाओं का वास्तविक रूप क्या है या हमने कभी विचार किया सीमाओं के द्वारा हम दूसरे व्यक्टी को निर्णे करने की अनुमती नहीं देए अपना निर्णे उस व्यक्टी पर खोपते अर्फात किसी की स्वतंत्रता का अस्विकार करते हैं और जब स्वतंत्रता का अस्विकार किया जाता है तो उसका हृदे दुख से भर जाता है और जब वो सीमाव को तोड़ता है तो हमारा हृदे करोज से भर जाता है क्या ऐसा नहीं होता? पर यदि एक दूसरी की स्वतंत्रता का सम्मान किया जाए तो किसी मर्यादाओं या सीमाओं की आविशक्ता ही नहीं होती और पार जिस प्रकार स्विकार किसी संबंध का दे है क्या वैसे ही स्वतंत्रता किसी संबंध की आत्मा नहीं कोईन विचार की पिता सदा ही अपने संतान के सुख की कामना करते हैं उनके भविश्य की चिंता करते रहते हैं इसी कारण वर्ष सदा ही अपने संतानों के भविश्य का मार्ग स्वयम निश्चित करने का प्रैथ्न करते रहते हैं जिस मार्क पर पिता स्वेम चला है जिस मार्क के कंकर पत्थर को स्वेम देखा है मार्क की छाया, मार्क की धूप को स्वेम जाना है उसी मार्क पर उसका फुत्र भी चले यही इक्षा रहती है हर पिता है निसन दे, उक्तम भावना है यह किन्तु तीन प्रश्णों के उपर विचार करना हम भूल ही जाते कौन से प्रश्ण? प्रधम प्रश्ण क्या समय के साथ प्रतेक मार्ग बदल नहीं जाते? क्या समय सदा ही नई चुनोतियों को लेकर नहीं आता? तो फिर बीते हुए समय के अनुभव नई पीडी को किस प्रकार लाब दे सकते हैं? दूसरा प्रश्ण क्या प्रतेक संतान अपने माता-पिता की छवी होता है? हाँ संतानों को संसकार तो अवश्य माता-पिता देते हैं किन्तु भीतर की शंता हीतर की शंता तो इश्वर देते हैं तो जिस मार्क पर पिता को सफलता मिली है विश्वास है कि उसी मार्क पर उसकी संतानों को भी सफलता और सुख प्राप्थ होगा क्या जीवन के संघर्ष और चुनोतियां लापकारी नहीं होती क्या प्रतेए नया प्रैश्वने एक नये उत्तर का दोई नहीं खोलता तो फिर संतानों को नए-ने प्रश्णों, संगर्षों और चुनोतियों से दूर रखना ये उनके लिए लाब करना कहलाएगा या आनी पहुचाना अरहाथ जिस प्रकार संतान के भविश्य का निर्मान करने के बदले उसके चरित्र का निर्मान करना श्रेष्ट है वैसे संतानों के जीवन का मार्ग निश्चित करने के बदले उन्हें नए संगर्षों के साथ जूजने के लिए मनों बल वग्यान देना अधिक लाबगायक नहीं होगा तो एम विचार कीजे सबके जीवन में ऐसा प्रसंग अवश्चे आता है कि सत्य कहने का निश्चे होता है रिदे में किन्तु मुख से सत्य निकल नहीं पाता कोई भए मन को घेर लेता है किसी घटना अथ्वा प्रसंग के बारे में बात करना या फिर स्वेम से कोई भूल हो जाए उसके बारे में कुछ बोलना क्या ये सकते है नहीं ये तो केवल तथ्य है अर्थात जैसा हुआता वैसा केवल बोल देना समानने सी बात किन्तु कभी कभी उस तथ्य को बोलते हुए भी भय लगता है कदाचित किसी दूसरे की भावनाओं का विचार आता है मन्त। दूसरे को दुख होगा ये भय भी शब्दों को रोकता है तो ये सकते क्या है क्या हमने कभी विचार किया है जब भय रहते हुए भी कोई तथ्य बोलता है तो वो सकते कहलाता है वास्तव में सत्य कुछ और नहीं केवल निर्भायता का दूसरा नाम है और निर्भाय होने का कोई समय नहीं होता क्योंकि निर्भायता आत्मा का स्वभाव है अर्थात क्या प्रते एक्षण सत्य बोलने का अक्षण नहीं होता स्वयम विचार कीजिए जब भी किसी की आशा और इक्षा भंग होती है तो उसका इरदे क्रोध से भर जाता है जिस वेक्ति को वो अपना अपराधी समझता है उसे दण्ड देने का प्रेत्न करता है पर क्या हमारी इक्षा या आशा का भंग होना क्या सदा ही किसी का अपराध होता है हिं the एक्षाओं के अपून रेने की तो कई कारण हो सकते पूस तो तंजूग के कारण धूरी रह जाती हैं और कुछ नियती के कारण। और कभी कभी एक्षाओं का स्वरूफ ही ऐसा होता है कि वोники में, क्या irritating कि ना सुअ है प्रतिशोद में न्याय का अधार तो दयार करुणा और प्रतिशोद का अधार प्रोद अंधार अर्थार प्रिदे में करुणा धारन किये बिना किसी के अपराद के विशे में विचार करना किसी को दंड देना कि आपने आप में ही अन्याय नहीं स्वयम विचार कीजिए जपनों और पूर्व अभासों के अधार पर हम भविष्चे के सुख दुख की कलपना करते हैं भविष्चे के दुख का कारण दूर करने के लिए हम आज योजना बनाते किल्तु कल की संकट को आज निर्मूर करने से हमें लाप मिलता है या आनी पहुँचती है ये प्रश्ट हम कभी नहीं करते सत्य तो ये है कि संकट और उसका निवारन ताथ जन से व्यक्ति के लिए भी और प्रिष्टी के लिए भी नहीं आप अपने भूतकार का स्परण कीजिए ये थी हास को देखे आप तुरंधी ये जान पाएंगे कि जब जब संकट आता है तब तब उसका निवारन करने वारी शक्ति भी जन लेती यहीं तो जगत का चलन है वस्तव संकट ही शक्ति के जन का कारण है प्रतेक वेक्ति जब संकट से निकलता है तो एक पद आगे बढ़ा होता है अधिक चमरता है आत्म विश्वास्ते अधिक भरा होता है ना कि अवल अपने लिए अवितु विश्व के लिए भी क्या ये सकते नहीं वास्तव में संकट का जन है एक अफसर का जन अपने आपको बदलने का अपने विचारों को उचाई पर करने का अफ्द अपनी आत्मा को बलवान और ज्ञान मंदित बनाने का अफ्द जो यह कर पाता है उसे कोई संकट नहीं होता किन्तु जो ये नहीं कर पाता वो तो स्वय में एक तंकट है विश्व के लिए विचार की जिए परमपरा में धर्म बसता है और परमपराएं ही धर्म को संभालने का कारे करती हैं ये सत्य पर क्या केवल परमपरा ही धर्म है विचार कीजिए सत्य तो ये है कि जिस प्रकार पाशान में शिल्प होता है उसी प्रकार परमपरा में धर्म होता है इस पत्थर में शिल्प है ये पत्थर शिल्प नहीं शिल्प को जागर करने के लिए उसे तोड़ना पड़ता है अनावश्चक भागों को दूर करना पड़ता है ठीक उसी प्रकार परंपराओं में धर्म धूंड़ना पड़ता है जिस प्रकार इंद्र पूजा की परमपरा को तोड़ कर गोवर्धन पूजा का धर्म ना ढूंडा जाता तो यादवों को उनकी मुक्ति का मार्क नहीं मिल पाता अर थाथ परमपरा को पूर्टा छोड़ देने वाला धर्म से वंचित रह जाता है और परमपरा का अंध अनुकरण करने वाला भी धर्म को प्राप्त नहीं कर पाता कहते हैं हंस के पास नीर्ख शीर विवेक होता है दूद में मिले पानी को छोड़ कर केवल दूद ही ग्रहन करता है तो क्या सच्चा धर्म प्राप्त करने के लिए रुदे में ज्यान से जन्मा विवेक आवश्यक है और ऐसे विवेक के बिना जिसे धर्म मान भी लिया जाए जो वास्तव में धर्म ना भी हो ऐसा भी तो हो सकता है स्वयम विचार कीजेगा भविष्चे के अधार पर सब आज का निड़ने लेना चाहते हैं भविष्चे में सुख मिले भविष्चे सुरक्षे थो ऐसे निड़ने आज लेने का प्रेत्न रहता है सबका आप अपने जीवन को देखिए क्या आपके अधिकतर निड़ने के पीछे भविष्चे का विचार नहीं होता और हो भी क्यों ना अपने जीवन को सरल और सुख में बनाने का प्रेत्न करने का अधिकार जीवन के सारे महत्वपून निर्णे कल पनाओं के आधार पर ही करते हैं हम। क्या निर्णे करने का कोई तीसरा मार्ग हो सकता है। विचार कीजे। सारे सुखों का आधार धर्म है। और वो धर्म मनुष्य के रिदय में बसता है। तो प्रतेक निर्णे से पूर्व स्वयम अपने रदय से ये प्रश्न वश्य पूछ लेना। कि ये निर्णे स्वार्थ से जन्मा है या धर्म से। क्या इतना परियाप्त नहीं। भविश्य के बदले धर्म का विचार करने से क्या भविश्य अधिक सुखपूर्ण नहीं होगा। स्वयम विचार कीजिए। वेक्ती को जब उसके अपराद का दंड मिलता है तब कभी-कभी उसने आए को देखकर मन को चोड़ता है। प्रश्न उड़ता है रिदे में कि जब वो अपराद हुआ था तब वेक्ती भिन्य था। उसके पश्चात उसने इतने पश्चाताप किये, स्वयन में इतना परिवर्थन किया, फिर उसे दंड क्यों मिले। पर जहां अघात होता है वहां तत्य अघात ही होता है, जैसा कर्म, वैसा फल। यदि किसी को प्रेम दोगे, तो सुख प्रात्थ होगा। यदि किसी की हत्या करोगे, तो मृत क्यों दंड मिलेगा। जैसा कारे, वैसा ही न्याय। तो फिर प्राश्चत और पश्चात आपका कोई मुल्ले नहीं। है, अवश्य है मुल्ले। प्राश्चत और पश्चात आप मनुष्य की आत्मा को बल्वान करता है। आने वाले दंड को स्विकार करने के लिए मनुष्य को तैयार करता है। अर्थात बिना प्राश्चत के दंड स्विकार करने का कोई मुल्ले है। स्वयम विचार केजे। जब अपने किसी अच्छे कारे के उत्तर में दुख प्राप्त होता है अथ्वा किसी को उसके दुष्ट कारे में सुख मिलता है तो मन अवश्य विचार करता है कि अच्छा कारे करने का धर्म के मार्क पर चलने का ताक पर्रे क्या है पर दुष्ट आत्मा को क्या प्राप्त होता है ये भी देखिए दुष्चता करने वाला रिदे सदा चंचल रहता अकुलाता है रहता मन में सदा नए नए संघर शुत्पन होते अविश्वास उसे जीवन फर दोडाता क्या ये सुख जब भी धर्म पे चलने वाला अच्छा कारे करने वाला सद्चरुत्र वेक्ति का रिदे शांत रहता है परस्थितियां उसके जीवन के सुख में बाधा नहीं बनते समाज में समान और मन में संदोश रहता है सदा अरथा अच्छा बरताव भविश्य में किसी दुख का मार्ग नहीं अच्छा बरताव स्वयम सुख अथ्वा बुरा बरताव भविश्य में किसी दुख का मार्ग नहीं अधर मुसी क्षण दुख उत्पन करता है धर्म से सुख नहीं सत्ता की लालसा सब के हुरुदे को घेरे रहती है प्रतेक विक्ती अपना एक राष्ट निर्मित करने का प्रेत्न अवश्य करता है फिर वो राष्ट कुरु राष्ट की भांती बहुत बड़ा हो या फिर अपने परिवार तक सीमित हो वो सत्ता प्राप्त करने का प्रेयास अवश्य करता है किन्तो सत्ता का वास्तविक रूप क्या है क्या हमने कभी विचार किया है एक मनुष्य जितने अधिक लोगों के जीवन को प्रभावित कर सके जितने अधिक लोगों के जीवन की स्वतंतरता पर अंकुष रख सके उतनी ही अधिक सत्ता का अनुभव करता है वो सत्ता का वास्तविक रूप ही है अन्य के जीवन पर स्वयम का प्रभाव किन्तु क्या वास्तविक प्रभाव प्रेम, दया, करुणा और धर्म से निर्मित नहीं होता जब भी मनुष्य का ठोड़ता और धर्म से सत्ता प्राप्त करने का प्रेत्न करता है तब वो दूसरों के हुरुदय में विरोध अथवा विद्रोह को जन देता है और परिणाम, परिणाम कुछ इस प्रकार हाँ, कुछ समय के लिए वो स्वैम को प्रभावी और शक्तिशाली अवश्य पाता है किन्तु वो वास्तविक सत्ता नहीं यही कारण है कि ब्रिगू और वशिष्ट जैसे रिश्यों की आज भी पूजा की जाती है रावन और फिरन्य कश्युपु की नहीं इस पर तो आप विचार अवश्य करें सत्ते कहाना इस संसार में आने वाला प्रतेक बालक संपून तह संसकार रहित होता है उसके अंतर पर ना किसी अच्छे संसकार के चिन अंकित होते हैं ना ही बुरे संसकार के अर्थार जन से बालक में ना कोई गुण होता है और ना ही कोई दोश तो ये दोश अथवा गुण किस प्रकार प्राप्त होते हैं? क्या हमने कभी विचार किया है? जो बात माता पिता के मुख से निरंतर सुनी जाती है वही बात उनकी संतानों के रदे का संसकार बनती है जैसे किसी गाउं में नदी तट तक एक पक डंडी बन जाती है केवन उस मार्क पर बार बार चलने के कारण अर्थात माता-पिता के हृदे की एक्छाएं उनकी संतानों के हृदे का दोश अथ्वा गुण बनकर जन लेती हैं क्या ये सत्ते नहीं? पर फिर भी जब उनकी संतानों में कोई दोश दिखाई देता है तो माता-पिता आश्चर्य और दुख से भर जाते माता-पिता का हृदे ये प्रश्चन करता है कि उनकी संतानों में ये कूश अंसकार आए कहां से? सत्ते तो यही है कि माता-पिता अपनी संतानों को अंजाने में ही कूश अंसकार के बीज दे देते हैं जो उनके संतानों की हुर्दय भूमी पर कू संस्कार का वरिक्ष बन कर उपता है अठात अपनी संतानों को सू संस्कारी और धर्म में बनाने की आशा रखने वाले प्रतेक माता पिता को प्रथम अपने हुरुदे की एक्छाओं पर अंकुष रखना क्या निवारे नहीं? प्रतेक माता पिता इस पर विचार अवश्य कीजेगा